प्रेंड्स आज हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं गाड़ी थीकी हरी भरी चटनी एकदम ऐसी जो आपको रेस्टरान में ही मिलती है और कहीं नहीं मिलती है यही चटनी है यह टू टाइप की चटनी एकदम गजब की चटनी है जिसका स्वाद एकदम लाजबाब है चाहें वो स्नेक्स हो सेंड्वीच हो कबाब हो सब के साथ दोड़े की यह हरी भरी चटनी तो चलिए फिर अग्सर सब यही सोचते हैं कि रेस्टरान वाली चटनी घर में क्यों नहीं बनती है उसका कलर उसकी ठीकनेस ऐसी घर में क्यों नहीं आती है हम आपको बताएंगे एक्दम पर करना किया है अब लेंगे एक जार उसमें डालेंगे टू स्पून चना और थोड़ा पानी डालका इसको दरदरा ग्राइंड कर लेंगे इस तरह हमने इसको ग्राइंड कर लिया है अब इसमें मैंड कर देते हैं जिंजर गार्लीक ग्रीन चिली थोड़ा कम ज्यादा अपने अकॉर्डिंग एड़ कर सकते हैं अब साथ में हम आज कर देंगे इसमें मिंड लीव्स कॉरियंडर अब यहां पर हमने जो सॉल्ट लिया है वो लिया है पिंक सॉल्ट एंड ब्लैक सॉल्ट अगर आपके पास में पिंक सॉल्ट नहीं है तो आप क्या कर सकते हैं आप सिंपल वाइट सॉल्ट भी ले सकते हैं साथ में लिया है roasted jira powder, चाट masala और थोड़ा सा हमने लिया है आमला जो कि हमारी skin के लिए ये hair growth के लिए बहुत ज्यादा अच्छा होता है और अभी seasonal भी है साथ में हमने लिया है lemon juice अब थोड़ा से इसमें पानी और add करेंगे इसको grind कर लेंगे एकदम fine आप देख सकते हैं कितना प्यारा इसका color आ चुका है अब आप इस चटनी को इस्तमाल के लिए चाहे वो पकोड़े हो सेंडवीच हो या snacks हो बस आपको चटनी का स्वाध याद रहेगा और पकोड़े का साथ आप भूल जाओगे चलते हैं अपने next चटनी की तरफ कौन सी चटनी है हमारी दूसरी चटनी है वो है green garlic चटनी वो कैसे भई गर्लिक चटनी इसलिए क्योंकि हाँ पर हमने जो कच्चा वाला हरा लस्तन होता है उसका इस्तमाल किया है अभी ये मोसम में है तो आप इसका इस्तमाल जरू कर बहुत ही गजब की चटनी बनती है तो बनाने के लिए हमने एक garlic का यानि की डंडी का इस्तमाल किया है और साथ में लिए हरी मिर्च जिंजर साथ में यहाँ पर हमने डाला है धनिया यहाँ पर हमने पोदीने का बिल्कुल भी इस्तमाल नहीं किया है कि एवल हमारे ये हरी धनिय की चटनी है वाइट सॉल्ट एंड ब्लेक सॉल्ट एड़ कर दिया है साथ में चाट मसाला अब डाल देंगे इसमें हम कर्ड बहुत ही गजब की चटनी बनती है और कलर बिल्कुल आपका बहुत ही ज्यादा ब्यूटिफुल मिलता है एक चम्मर तेल डाल दे और यह फटा फट से आपकी चटनी बनकर तयार तो इसका कलर देख सकते हैं कितना ब्यूटिफुल है और बहुत ही स्मूथ चटनी यह बनकर तयार हो आप चटनी हमारी तयार हो चुकी है तो फ्रेंड्स आप इस चटनी को बनाना बिल्कुल मत भूलेगा तो आपको फिर से मिलेंगे एक नेक्स्ट मज़ेदार रेसिपी में तब तक के लिए दीजिए हमें इजाज़त बाई बाई